आप जानते हैं कि साबुन कपड़े धोने, नहाते समय, शरीर की सफाई के लिए और घर की सफाई के लिए प्रयुक्त होता है। यह हमारी स्वच्छता के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। खाना खाने से पूर्व और उपरांत साबुन से हाथ धोना एक अच्छी आदत माना गया है। ऐसा करने से सभी बीमारी पैदा करने वाले कीटाणु नष्ट हो जाते हैं। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि साबुन का आविष्कार एवं प्रयोग आज से 5000 वर्ष पूर्व हुआ था। बेबीलोन के पुरातन अवशेष इसके गवाह हैं। ब्रिटिश शासन के दौरान लीवर ब्रदर्स ने भारत में पहली बार आधुनिक साबुन का कारखाना लगाया था। पहली स्वदेशी साबुन निर्माण की इकाई जमशेद जी टाटा ने केरल के कोची में स्थापित की। इसके बाद यह साबुन देखते ही देखते हम सबकी ज़रूरत बन गया। आज हम आपको sabunikaran Abhikriya dwara Sabun Banana की विधि बताएंगे। जब भी वनस्पति तेल या वसा को सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ मिलाते हैं तो वह साबुन एवं ग्लिसरॉल में परिवर्तित हो जाता है। यह अभिक्रिया साबुनीकरण कहलाती है। आज के प्रयोग के लिए आवश्यक सामग्री इस प्रकार है। दो मापक सिलेंडर, दो बीकर, कैस्टर ऑयल या एरंड का तेल, साधारण नमक NaCl, एक फनल, दो स्पैचुला, एक पेट्री डिश, कांच की छड़, फिल्टर पेपर या निस्यंदक पत्र, त्रिपार्ट स्टैंड, बर्नर, तार की जाली, 20% सोडियम हाइड्रोक्साइड का विलयन। आज के प्रयोग को करने के लिए सबसे पहले हम एक मापक सिलेंडर में 20 मिलीलीटर कैस्टर या एरंड का तेल लेंगे। इसे हम इस बीकर में डालेंगे। अब हम इसे गर्म होने के लिए रखेंगे। बर्नर जला लेते हैं। जब तक यह गर्म हो रहा है, हम दूसरे मापक सिलेंडर की मदद से 30 मिलीलीटर 20% सोडियम हाइड्रोक्साइड का विलयन लेंगे।
हमारा तेल गर्म हो चुका है। हम इसे थोड़ा हिलाएँगे और बर्नर को बंद कर देंगे। अब हम धीरे-धीरे इस विलयन को तेल वाले बीकर में डालेंगे और कांच की छड़ से हिलाएँगे। sabunikaran abhikriya शुरू हो चुकी है। विलयन मिलाते वक्त ध्यान रखें कि यह मिश्रण उछलकर बाहर ना आए, क्योंकि सोडियम हाइड्रोक्साइड एक प्रबल क्षार है और यह हमारी त्वचा और हमारे कपड़ों को नुकसान पहुंचा सकता है। सावधानी पूर्वक धीरे-धीरे इस विलयन को मिलाते रहिए और कांच की छड़ की मदद से हिलाते रहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं कि तेल का रंग बदलना शुरू हो गया है। साबुन बनाने के लिए हम वनस्पति तेल, नारियल का तेल, वेजिटेबल ऑयल अथवा वसा का प्रयोग कर सकते हैं और सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड विलयन को इस्तेमाल कर सकते हैं।
वनस्पति तेल वो भी बोलिए।
साबुन बनाने के लिए हम किसी भी तेल जैसे कि वनस्पति तेल, नारियल का तेल, वेजिटेबल ऑयल अथवा वसा का प्रयोग कर सकते हैं और किसी भी प्रबल क्षार सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग कर सकते हैं। जैसा कि हम देख रहे हैं कि कुछ अर्ध ठोस सा पदार्थ हमारे बीकर में बनना शुरू हो चुका है। इसे लगातार हिलाते रहिए और धीरे-धीरे इस विलयन को मिलाते रहिए। हमारा बीकर ठंडा हो चुका है। इसको उठाकर हम नीचे रख लेते हैं और इसमें शेष विलयन धीरे-धीरे मिलाते हैं। ध्यान रखें कि इसे निरंतर हिलाते रहना है, जहाँ कि इसमें कोई गांठ ना पड़ जाए।
साबुन बनाते वक्त हम इसमें विभिन्न प्रकार के रंग और खुशबू डाल सकते हैं, ताकि ये और आकर्षक बन जाए। सोडियम हाइड्रोक्साइड से बना साबुन त्वचा के लिए कठोर होता है, इसलिए इसे ज़्यादातर कपड़े धोने और दूसरे इस्तेमाल में प्रयोग में लाया जाता है। हमारे मिश्रण का रंग बदल चुका है और साबुन इसमें बनना शुरू हो चुका है।
तो पूरा डाल दीजिए।
अब हम इसे अच्छी तरह हिलाकर थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि यह अभिक्रिया पूरी हो जाए। और कुछ देर बाद इसे फिर से देखेंगे। लगभग 10 मिनट बाद अब हम इसमें थोड़ा सा साधारण नमक डालेंगे। और इसे अच्छे से हिलाएंगे। ऐसा करने से साबुन कोलाइडी अवस्था से निकलकर ठोस आकार ले लेगा। इसे अच्छे से हिलाना है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे मिश्रण में साबुन और एक उत्पाद और अलग हो रहा है। यह उत्पाद ग्लिसरॉल या ग्लिसरीन है। यह भी साबुनीकरण का एक उत्पाद है।
साबुनीकरण का
ग्लिसरॉल भी sabunikaran abhikriya का सह उत्पाद है। आप देख रहे हैं कि बीकर में साबुन बन गया है। अब हम इसे स्पैचुला की मदद से इस पेट्री डिश में निकालेंगे और इसे ग्लिसरॉल से अलग कर लेंगे। तो आपने देखा कि साबुन बनाना एक सरल सी अभिक्रिया है और आप इसे बहुत आसानी से अपनी लैब में कर सकते हैं। इसे करते वक्त सारी सावधानियाँ ज़रूर बरतें। हमने पहले से ही कुछ साबुन बना के रखे हैं। अब हम अपने बनाए हुए साबुन को विभिन्न आकार में ढालने की कोशिश करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए कोई भी एक खांचा या आप माचिस की डब्बी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा करने से पूर्व इसमें से ग्लिसरॉल को हटाना ज़रूरी है। हम इसे फ़िल्टर पेपर पे लेंगे, जाकि जो ग्लिसरॉल इसमें है वो फ़िल्टर पेपर सोख ले। अब हम स्पैचुला की मदद से इसे इस खांचे में डालेंगे और इसे एक आकार देने की कोशिश करेंगे। इस तरह आप साबुन को कोई भी आकार और रंग दे सकते हैं। हमने पहले से ही कुछ साबुन बनाकर रखे हैं, जिसमें हमने विभिन्न रंग और विभिन्न खुशबुओं का प्रयोग किया है। आप अपनी लेबोरेटरी में ऐसे साबुन बना सकते हैं।
कोई भी साधारण तेल और सोडियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग कर Sabunikaran Abhikriya dwara Sabun अपनी लेबोरेटरी में बनाया जा सकता है। ऐसा करते वक्त ज़रूर सावधानियां बरतें और विभिन्न प्रकार के साबुन बनाएं। विभिन्न खांचों का इस्तेमाल कर विभिन्न साबुन बना सकते हैं। हम आशा करते हैं कि इस प्रयोग के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि तेल या वसा से हम किस प्रकार साबुन बना सकते हैं।